Life in the Northern Plains The Northern Plains cover the areas of the states of Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Uttarakhand, Bihar, West Bengal, parts of Assam and National Capital of Delhi Northern Plains पर जो रहते हैं उनकी लाइफ कैसी है? इसके बारे में हम पढ़ेंगे अब Northern Plains का जो एरिया है, है ना? वो किसकी से एरिया, किसकी से स्टेट्स को कवर करता है पंजाब, Haryana, Uttar Pradesh, Uttarakhand, Bihar, West Bengal और Assamka parts, है ना? कुछ parts and National Capital of Delhi यह सब किस में आते हैं? Northern Plains में आते हैं अब हम पढ़ेंगे पंजाब के बारे में पंजाब is known for its agricultural produce, farmers use modern techniques to produce more wheat, rice and other grains मक्का की रोटी and सर्सो का साग is a well known dish of पंजाब पंजाब जो है अपने agriculture, cultural produce के नाम से जानी जाती है, है ना? क्योंकि महाँ पर बहुत ज़्यादा agricultural productions होते हैं, है ना? farmers modern techniques use करते हैं, है ना? और भी मतलब जादा wheat grow करने के लिए modern techniques को use करते हैं, है ना? rice, grains, इन सब को grow करने के लिए, मक्का की रोटी और सर्सो का साग, ये पंजाब की बहुत ही जानीवानी dish हैं, पंजाब are fond of lassi, पंजाब lassi के लिए भी जाना जाता है, वहाँ पर मक्का की रोटी, सर्सो का साग, दहीं, लर्सी, है ना? बैसाखी and लोहरी are the man harvest festival of पंजाब, पंजाब का जो harvest festival है, वो हैं बैसाखी और लोहरी, गिद्दा and भांगरा are folk dance of पंजाब, गिद्दा और भांगरा ये जो dance हैं, ये पंजाब के folk dance हैं, और आप सब इनको जानते हैं और करते भी हैं, Most people speak Punjabi language, Lodhiyana is the Punjab's largest city and India's largest city north of Tehli, the golden temple at Amrissar is a tourist attraction, ओकी, Lodhiyana जो हैं, पंजाब की सबसे largest city मानी चाती हैं, है न, और city and India's largest city जो हैं, नौर्थ में, इंडिया की सबसे बड़ी city कौन सी हैं, Delhi, ओकी, और golden temple जो tourist का attractive place हैं, है न, बहुत जादा attraction करता है tourist को, वो है, Amrissar में, यह देख रहे हैं, golden temple ही पूरा gold से बना हुआ है, है न, कितना बड़ा temple है, और यह gold से बना हुआ हैं, यहाँ पर बहुत सारे लोग इसको देखने के लिए आते हैं, अब हम पढ़ेंगे हरियाना के बारे में, है न, most people are farmers, they are, use modern machines and techniques for farming, some people are involved in dairy farming, फरीदाबाद and गुरुग्राम are industrial central, अब पंजाब और हरियान, है न, पंजाब और हरियाना, दोनों की ही जो, दोनों states हैं, लेकिन दोनों की क्या है, capital से, हैं, है न, पंजाब और हरियाना, दोनों की capital चंडिकर हैं, है न, और यहां की जो, जादतर people, जो हैं, वो farmers हैं, और farming में ये modern machine और techniques का यूज करते हैं, कुछ people जो हैं, dairy farming में involved हैं, dairy farming चानते हैं, आप, जो, गाय भेस का पालन करते हैं, है न, पालन portion करते हैं, और तूथ का अव्यापार करते हैं, फरीताबाद और गुर्गराम जो हैं, इंडस्ट्रियल सेंटर से, नेशनल कैपिटल, territory of Delhi, it is a political center, there are offices of central ministers, the president of India lives in रास्पती भावन, अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे, हमारी चो नेशनल कैपिटल है, है न, हमारी इंडिया की नेशनल कैपिटल है, देहली, और देहली को territory, डेहली एक territory भी है, ओके, यह political center है, और यहाँ पर central ministers के offices है, प्रेसिडेंट जो इंडिया का है, है न, हमारे इंडिया के जो प्रेसिडेंट है, वो भी यही रहते हैं, है न, रास्पती भावन में, laws for the nation are discussed in the Parliament House, which is in देहली, जो लास है, है न, जो हमारे नेशन के लिए जो लास बनते हैं, जो discussion किये जाते हैं, वो यही पर Parliament House में, देहली में ही किये जाते हैं, है न, देहली के Parliament House में discuss किये जाते हैं, there are many places of attraction of tourists, बहुत सारे places यहाँ पर ऐसे हैं, जो tourist को attract करते हैं, they include, अक्षरधाम, रैटफोर्ट, कुत्मिनार, इंडियागेट, जामा मस्जीद, एंड लॉतस टेमपल, और उन में कौन-कौन से places हैं, जो tourist को most attract करते हैं, अक्षरधाम, रैटफोर्ट, कुत्मिनार, इंडियागेट, जामा मस्जीद, एंड लॉतस टेमपल, अब हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश के बारे में, उत्तर प्रदेश is the largest state in terms of population, इंडिया की सबसे ज़्यादा population जो हैं, वो कहां पर हैं, उत्तर प्रदेश में, है न, most populated state यह मानी जाती है, some people are farmers and they domesticate animals such as buffaloes and cows for getting milk, कुछ people से यहां के farmers हैं, है न, और animals को यह domesticate करते हैं, है न, जैसे buffalo, cows, है न, उनका milk के लिए, लखनाओ the capital of state, उत्तर प्रदेश की जो capital है, वो क्या है, लखनाओ है, is well known for chicken curry embroidery, लखनाओ जो है, वहाँ पर chicken curry embroidery के लिए यह बहुँ ज़्यादा famous है, वारा नसी जो है, वो सिल्क सारी के लिए famous है, कुम्भ मेला is held at प्रयागराज, pilgrimage central like ब्रिंदावन, मत्थूरा और आयोधिया आरिनुत्तर प्रदेश, कुम्भ का जो मेला है, वो प्रयागराज में लगता है, है न, कुम्भ के बारे में आप जानते हैं, उजेन बनारस, है न, प्रयागराज, ओके, अब यह एक pilgrimage, यहाँ पर बहुत सारे pilgrimage centers भी हैं, और उनके नाम है, व्रिंदावन, मत्थूरा, आयोधिया, है न, Hindi is the man language spoken by people of Uttar Pradesh, Uttar Pradesh की जो language है, वो है, man language हिंदी है, और यहाँ की हिंदी बहुत जादा शुद्ध बोली जाती है, न, यहाँ पर जो हिंदी बोलते हैं, people बहुत शुद्ध हिंदी बोलते हैं, अब हम पढ़ेंगे बिहार के बारे में, बिहार is a land of India's, one of the richest cultures and heritage, many great personalities had served this land, Ashoka and Buddha are few of them, okay, अब बिहार, बिहार चो, आप यहाँ देख रहे हैं, यह कौन सा celebration हो रहा है, यह छट celebration हो रहा है, है न, यहाँ पर छट का celebration किया जाता है, बहुत एक धूमधाम से किया जाता है, नदी की किनारे पर किया जाता है, बिहार जो सबसे richest cultures और heritage की land मानी जाती है, बहुत सारे great personalities नहीं यहाँ पर इस land को सरु किया है, अशोका और बुद्धा उन में से कुछ है, है न, अशोका बुद्धा जो है, वो भी बिहार में ही उनका बर्थ हुआ था, मही की land को उन्होंने सरु किया, बिहार is a state where old cultures are still followed, which make the environment soothing to live, बिहार एक ऐसी state है, जहाँ पर बहुत ज्यादा old culture जो है, आज भी वहाँ पर follow किया जाता है, और यहाँ पर जो culture है, वो environment soothing to live है, अब लिठी चोप का, is a famous dish of बिहार, लिठी चोप का जो है, वो बिहार की famous dish है, है ना, और छट जो है, is a popular festival celebrated by the people of बिहार, ओके छट का जो त्योहार है, है ना, यह सबसे popular है, है ना, और बिहार के people इसको celebrate करते हैं, Mathili and Bhojpuri are spoken by the most people of बिहार, बिहार के जो people से, उनके द्वारा Mathili और Bhojpuri, यह two languages speak की जाती है, the coastal plains of India, अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे, the coastal plains of India, to the east and west of the peninsular plains, two narrow strip of plains are found, which are respectively called the eastern coastal plain and the western coastal plain, east or west, है ना, peninsular plains का जो east और west है, यहाँ पर two narrow strips है, plain land की, यहाँ पर पाई जाती है, ओकी, जो की, जिसको हम eastern coastal plains या फिर western coastal plains के नाम से जाने, जानते हैं, इस plains stretch from Gujarat to west Bengal, इस plains are formed by the sea wells and the sediments brought by the peninsular rivers, यह जो प्लैन है, यह गुजरात से west Bengal तक है, है ना, और यह जो प्लैन है, यह किस से formed हुआ है, sea wells और बहुत सारी rivers, जो sediments को अपने साथ लेकर आती है, उससे यह प्लैन बना है, इस्टर्न कोस्टल प्लैन, इस्टर्न कोस्टल प्लैन जो है, यह 50 किलोमेटर से लेकर 60 किलोमेटर तक फैला हुआ है, है ना, और यह वैस्टर्न कोस्टल प्लैन से जादा चोडा है, इस्टर्न घाट और यह जो है, इस्टर्न कोस्टल प्लैन यह कहां पर लोकेटेड है, इस्टर्न घाट और बेयोफ बेंगल पर, ओके, its outline is regular and is characterized by offshore, bars, sea, beaches, sandrages and lagunz, okay, इसके जो outline है, है न, is regular and is characterized by offshore bars, okay, क्या है यहां पर offshore bars, sea beaches, sand ridges and laguns यहां पर है It is divided into two parts इसको two parts में divide किया गया है किसको? Eastern coastal plank, okay Coromandel Coast और Tamil Nadu Coast and Northern Circle Coast और West Bengal Coast, okay Two parts में इसको divide किया गया है Coromandel Coast या फिर Tamil Nadu Coast, Northern Sirka Coast या West Bengal Coast, okay Most of the east flowing rivers follow zigzag path and are more broader as compared to west flowing rivers जाद तर जो यहां की जो rivers है, है न, east flowing rivers जो है वो जिखजेक path को follow करती है, जिखजेक मींस जानते हैं आप लोग टेड़ा मेड़ा, है न, एक कहीं से, इधर तो कहीं से उधर है न, टेड़ी मेड़ी होते हुए यह निकलती है और यह जादा broader है, अगर West flowing river से compare किया जाए, तो जो stern flowing river है, वो जादा broader है इसलिए जो East flowing river से वो डेल्टा फर्म करती है और जो West flowing river से जैसे नर्मदा और तापी यह Istory को फर्म करती है Western coastal plan, ओके, the western coastal plan is 10 km to 15 km wide and is narrower than eastern coastal plan जो western coastal plan है, यह 10 km से लेकर 15 km तक wide है और यह Eastern coastal plan तक जाते जाते यह क्या हो जाता है, narrower हो जाता है, सकड़ा हो जाता है It is located between the western ghat and the Arabian sea यह western ghat और Arabian sea पर located है, it is divided into the following three parts इसको three parts में divide किया गया है, जो यहां पर दिया गया आपको कौन-कौन से three parts, काथियावार coast और गुजरात coast It is built by aluvium, brought by Sabarmati, Mahi, Narmada and Tappi rivers It is towards the north काथियावार coast और गुजरात coast जो है, यह aluvium के तो आरा पर नहीं हुई है, यहां पर बहुत जादा aluvium soil है है ना, जो कौन सी rivers से लेकर आती है Sabarmati, Mahi, Narmada and Tappi rivers और यह कहां जाती है, north की तरफ कौन-कौस्ट और महारास्ट कोस्ट It is the middle, it is in the middle यह कौन-कौस्ट और महारास्ट कोस्ट जो है, यह middle में है है ना, अब मालाबार कोस्ट और केरिला कोस्ट It contains lakes, lagoon's and backwaters Vemband lake is the largest of such backwater lakes मालाबार कोस्ट और केरिला कोस्ट है ना, मालाबार कोस्ट और केरिला कोस्ट जो है, यहां पर क्या है, बहुत जदा lakes है, lagoon's है और backwaters कहां का Vemband lake, है ना, यह सबसे largest है यह backwater lakes में, ओके, life in the coastal reason अब coastal reason की life कैसी है, the states of Gujarat, Maharaj, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Anad Pradesh, Odisha and West Bengal lay in the coastal region of India Let us know about the life of people living in these states Gujarat की जो stat है, है ना, कौन-कौन सी, महाराश्र, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Anad Pradesh, Odisha, West Bengal यह coastal reason of India है, अब हम इनके बारे में जानेंगे यहां के जो people है, इनकी life कैसी है, है ना, अब हम पढ़ेंगे गुजरात के people's की life के बारे में, गुजरात is famous for its rich culture and heritage farmers grow, cotton, jar, basra, salt is produced along the coast Gujarat is a central, center of diamond industry, there are many textile mills and refineries, अब गुजरात जो है, बहुँ जादा famous है, है ना, और बहुत ही rich culture है, यहां का बहुँ जादा heritage है, यहां farmers यहां पर cotton, jar, basra grow करते हैं, और यहां पर, यहां की यह जो गुजरात को है, यहां पर salt भी produce होता है गुजरात जो है, diamond industry का central part माना जाता है, यहां पर बहुत सारी mills है, है ना, textile mills और refineries यहां पर है the gujarat ras garba dance is a delight for the entire world, अभी नवरातरी चल रही है, है ना, और garba dance जो आप करते हैं, garba जो बहुत जादा famous है, gujarat का ही dance है, है ना, और the gujarati food has a hint of sweetness in it that makes it unique in its true sense जो गुजराती food है, है ना, उसमें क्या होता है, sugar होती, सकर जादा होती, वो sweet होता है, है ना, मीठा होता है और ये unique sense देता है, गाठिया, फापड़ा, चक्री और मैठिया are well known snakes, यहां का जो famous नाश्टा है, वो क्या है, गाठिया, फापड़ा, चक्री और मैठिया मठिया, ओके, और ये famous है, यहां का जो नाश्टा है, यह सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है, यहां के people के द्वारा, people speak गुचराती, यहां के जो people है, वो गुचराती language बॉलते हैं, ओके, अब हम पढ़ेंगे महारास्ट के बारे में, महारास्ट का जो famous dance है, वो है honey dance, महारास्ट is famous for film industry in Mumbai, farmers in महारास्ट grow cotton, oranges, onion and sugar, महारास्ट जो है, film industry के लिए, जाना जाता है, बहुत ज़्यादा famous है film industries के लिए, आप जानते हैं, महारास्ट में मुंबई सबसे ज़्यादा famous place है, है ना, farmers यहां के cotton, oranges, onion and sugar grow करते हैं, मुंबई high is the reason, reason where there are deposits of petroleum, मुंबई जो है, यह मुंबई high, okay, यह ऐसी reason है, जहां पर petroleum deposits है, people usually speak Marathi, यहां के जो people है, वो Marathi language बोलते हैं, है ना, जादतर जो people है वो Marathi language बोलते हैं, गनेश चतूर्थी is the man festival, गनेश चतूर्थी यहां का man festival है, यहां का folk music और जो डानसे से वो क्या क्या है, कौली, पोवाडा, बंजारा होली and लावनी डानस, some of the dishes like वड़ापाव, पावभाजी and पोरण पूरी, okay, have become famous throughout the world, कुछ यहां की dishes, है ना, जैसे वड़ापाव, पावभाजी, पोरण पूरी, यह बहुत ज़्यदा famous है, कहां की महाराश्टर, okay, पूरे वर्ल्ड में, अब हम जानेंगे गोवा के बारे में, गोवा जो है tourist place है, है ना, गोवा जो है उसकी नेचुरल ब्यूटी के लिए जाना जाता है, है ना, कैश्वनट्स एंड मेंगोज यहां पर बहुँ ज़्यदा होते हैं, और यह यहां बहुँ ज़्यदा क्या है, प्रिस्टीन, बिचेज, जॉर्जियर्स, वाटरफॉल्स और रिवर्स, और गोट फूट फूट एंड्रिंक्स यहां पर बहुँ ज़्यदा अच्छे हैं, the basilica of born Jesus holds the remains of Saint Francis X one And is a UNESCO World Heritage Site Basilica of Born Jesus Jesus यहाँ पर Basilica में born हुए और बहुत सारे यहाँ पर क्या है? holds the remains of St. Francis Exeter and is a UNESCO World Heritage Site यह UNESCO World Heritage Site है है ना? और यहाँ पर minerals, deposits like iron and manganese are found here in Goa mineral deposits जैसे iron और manganese यह यहाँ गोवा में बहुत ज़दा पाये जाते हैं kongkani is the widely spoken language यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो language बोली जाती है वो है kongkani language विंडालो और एक्सक्यूटी और famous dishes यहाँ की famous dishes कौन सी है? विंडालो और एक्सक्यूटी अब हम पढ़ेंगे कारेला के बारे में यह देख रहे हैं कारेला का famous dance कौन सा है? मौहिने अट्टम और कथक कली कारेला इस फैमस फोर इट्स इको ट्यूरिज्म इनिशेटीवज इट इस प्लैस ओफ साइनिक ब्यूटी इट इस वैल नोन फोर स्पाइसेज कोफी एंड टी कारेला जो है यह इसके इको ट्यूरिज्म इनिशेटीवज के लिए बहुत ज़दा famous है है ना और यह जो प्लैस से यह अपनी ब्यूटी के लिए जाना जाता है यहाँ पर बहुत सारे spices ग्रो होते हैं कोफी और टी के लिए यह famous है पीपल यहाँ के जो हैं कौन सी लेंगवेज बोलते हैं पीपल स्पीक्स मलियालम कौन सी लेंगवेज बोली जाती के रहे लामें मलियाली लेंगवेज ओके मलियालम लेंगवेज ओनम इस पापुलर फैस्टिवल विच इस सेलिब्रेटेट विथ ग्रेट इन्थू सिस्म ओनम जो है यहां का पापुलर फैस्टिवल है जो की बहुती जादा इंथुसिस्म के साथ में सेलिब्रेट किया जाता है मोहिनेटम और कथकली आर क्लासिकल डांस फोर्म यहां का जो क्लासिकल डांस है वो है मोहिनेटम और कथकली अब हम पढ़ेंगे तमिलनाडू के बारे में तमिलनाडू is the southernmost state of इंडिया तमिलनाडू जो है वो southernmost state है इंडिया की चैन्ने is the capital city and an industrial center चैन्ने यहां की capital city है और यह एक industrial center है silk waving is the main activity in madurai and kanchipuram kanchipuram और madurai में silk waving का काम ज्यादा किया जाता है main activity यहां की है silk waving ओकी भरत नाट्यम is the classical dance form है यहां का जो classical dance है तमिलनाडू का वो है भरत नाट्यम pangal is the man festival celebrated by the people of Tamil Nadu और pangal जो है यह man festival है जो तमिलनाडू के people celebrate करते हैं people are fond of tea and coffee which are grown along the slopes of Nilgiri hills people's बहुत ज्यादा tea और coffee के लिए बहुत ज्यादा fond of है जो की Nilgiri hills के slopes पर grow होती है दोसा सांभर इडली सांभर और उपमा और पापुलर इसनेक्स तमिलनाडू का जो पापुलर इसनेक है वो क्या है पापुलर इसनेक्स क्या है यहां के दोसा सांभर इडली सांभर और उपमा ओके अब हम पढ़ेंगे आंध्र प्रदेश के बारे में आन्द प्रदेश की ये painting देख रहे हैं आप, कालमकरी painting, ओके ये आन्द प्रदेश की सबसे ज़्यादा महापर ये जो painting है, ये वाली painting की जाती है, ओके देख रहे हैं बहुत ही beautiful painting है The state has three main reasons, the coastal plains to the east, the stern ghat and the pleasure to the west of the ghats आन्द प्रदेश, ओके यहाँ ये जो state है, इसकी three main reasons है, coastal plain, जो east में है, stern ghat and the pleasure to the west of the ghats Vishakhapatnam is a popular seaport, ओके आन्द प्रदेश का popular seaport जो है वो, Vishakhapatnam में है Kanchipuri is the famous classical dance form, यहां का जो famous classical dance है वो है Kanchipuri, कहां का आन्द प्रदेश का, ओके आन्द प्रदेश is known for pails and column curry work, ओके आन्द प्रदेश जो है, pails और column curry work के लिए बहुँ जाद फैमास है Column curry is a style of hand painting, done on cotton or silk fabric with a turmeric pen using natural dyes, ओके यहां का Column curry style जो है, यह एक hand painting है, है ना, जो किस पर की जाती है, cotton या silk fabric पर की जाती है और कौन से pen use किया जाता है, इसमें dominant pen use किया जाता है, जो natural dyes से किया जाता है ओके नेचुरल dyes जानते हैं आप शाही से, ओके अब ओडिसा, ओडिसी दान्स देख रहे हैं आप Odisha has national parks and wildlife centuries, beaches, traditional music and dance, handicrafts, tribal culture and Buddhist relics के लिए जाना जाता है, deposits of minerals like iron, manganese and coal are found in many parts यहाँ पर बहुत सारे minerals deposit हैं जैसे iron, manganese, coal, ओके यहाँ पर बहुत जगह पर पाये जाते है Odyssey is a classical dance, ओके कौन सा डान्स है ओडिसा का, ओडिसी, ओडिसी जो है, यह classical dance है ओडिसा का, most people speak Aurea language और जादा जो people से यहाँ के, जादा दर people Aurea language यह पूलते हैं Conkarn temple, Jagannath temple and Lingras temple are the examples of great architecture Conkarn temple, Jagannath temple and Lingras temple यह great examples हैं यहाँ आर्किटेक्चर के Kuttak and Rolkela are industrial center Okay, Kuttak and Rolkela जो है, industrial center जो है, भगवान, Jagannath, रथ यात्रा is a famous festival भगवान, Jagannath, रथ यात्रा जो है, यह यहाँ का famous festival है, ओडिसा अब हम, हमने यह पढ़ लिया है, किसके बारे में पढ़ा हमने, जल्दी बताओ, किसके बारे में पढ़ा बोलो बोलो जल्दी से नाम बोलो, किसके बारे में पढ़ा है हमने Northern and coastal plants की बारे में, ओके, अब हम यहाँ पर कुछ चुद्धिंग से जो याद रखने वाली है, है ना, उसको हम फिर से रिवाइन करेंगी, the northern plains of India lay to the south of the northern mountains Northern plains जो है, इंडिया का, वो कहां तक फैला हुआ है, south of the northern mountains तक, ओकी, they extend from Assam in the east to Punjab in the north, ओकी, यह Assam से लेक कर, है ना, पंजाब तक फैला हुआ है, the northern plains are made fertile by the rivers that flow through them Northern plains जो है, वो fertile plants है, काई की कारण, rivers की कारण, जो अपने साथ में बहुत सारा materials लेके आती है, the northern plains cover the parts or whole of the state of Uttar Pradesh, Bihar, Punjab, Haryana, Delhi and Assam, northern plains जो है, कौन-कौन से parts को cover कर रहा है, उत्तर प्रदेश, Bihar, Punjab, Haryana, Delhi and Assam, states को cover कर रहा है, the northern plains are composed of fertile soil, northern plains जो है, fertile soil से बना हुआ है, so the most people are involved in farming and domesticated cutting animals, northern plains जो है, यहां बहुत ज्यादा क्या है, fertile soil है, जो इसलिए ज्यादा तर जो people है, यहां के farming work में और animals को domestic करने में involved है, the coastal plains of India includes the eastern coastal plain and the western coastal plain, which are strips of fertile land along the coast, coastal plains जो इंडिया का है, है न, उसमें eastern coastal plains and western coastal plains include है, okay, जो कि, which are strips of fertile land along the coast, जो कि fertile land को strips करती है, okay, the coastal plains of India cover the parts of the whole of the states of Maharashtra, Goa, Gujarat, Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, आंद्प्रदेश, Odisha and West Bengal, coastal plains जो इंडिया की है, वो कौन-कौन सी states को cover कर रही है, महाराश्ट, Goa, Gujarat, Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, आंद्प्रदेश, Odisha and West Bengal, farming and fishing are the man occupation of people living in the coastal plains, coastal plains पर जो पर peoples रहते हैं, उनका man occupation क्या है, farming और fishing करना, तो ये chapter हमारा यहाँ finish होता है, है न, अब आपको इसके question answer करना है, ठीके, तो fan notebook अपनी complete कर लें, इसको बहुत अच्छे से समझ लें,